है तो है गाइस वेलकम तो दानादर एंड्राइड कस्टमाइजेशन एपिसोड तो आज की सुड़ियों हम बात करने वाल है हम हमारे एंड्राइड डिवाइस में कुछ इस तरह के होम स्क्रीन या फिर आप इसे कस्टमाइज कैसे कर सकते हो यह देखने वाले तो इसके लिए विदाफ डेस्टिंग इनी मोर ताइम लेट्स गेट स्टार्टीट तो कुछ इस तारह का हम सेट अप करने के लिए हम एक लांचर की जुरूर्द पड़ते हैं उसका नाम है लेंस लांचर उसको ओपन करने के बाद आपके सामने बहुत सारे से ओप्शन आते जो आप इड हाइड कर सकते हो और सेटिंग में जाने के बाद यहां पर आपको आइकॉन पैक नाइट मोड या फिर डार्क मोड चाहिए या फिर बैंक्रांड में कौन सा कलर चाहिए यह यह आप डिसाइड कर सकते हो इसमें और भी बहुत सारे से ओप्शन है इडिट करने के लिए तो हमें बहुत ऐसे अलग-अलग ऑप्शन मिलते हैं सेटिंग चेंज करने के तो यह से हम कुछ सेटिंग नहीं चेंज करते हैं तो अगर आप चेंज करना चाहते हो तो यह से आप चेंज कर सकते हो और यहां से होम लॉंचर में जाके सिंपली लिंस लॉंचर को सिलेट करना है और आपको यह से उसको सिलेट करना है तो हमें कुछ इस तरह का सेटप देंगने मिलता है तो अपर आप कहेंगे कि यह बहुत ही चोटे आइकॉन हम इसे यूज के से करेंगे और हमें अगर कोई application ढूंड़नी है तो हमों कैसे डूंड़ने तो आपको सिंपली वाप पर यह से आपको आपको पुराना वाला लॉंचर यूज करना है यह फिर लेंस लॉंचर यूज करना है यह बहुत ही कूल लगता है दिखने में आप आप देख सकते हो कुछ इस तरह के इसका एनिमेशन है और बहुत ही स्मूथ चलता है और यह लॉंचर सिर्फ 2MB का है मतलब यह को डाउनलोड करना पड़ेगा जो मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा पास आप उस लॉंचर को डाउनलोड कर सकते हो एक बहुत ही अच्छा लॉंचर है कम से कम यह में है आपको बहुत ही अच्छे एच्छी इसी कस्टमाइजेशन दे देता है आप आप दिखने में कितना कूल लगता है तो यह था कुछ छोटा सा टूटेरल जिसमें आपने देखा कि आप के सहसे आमेजिंग एंड्रइड होम स्क्रीन लगा सकते हो सिर्फ दो या तीन एम भी आपके विस्क्रिप्शन में दे दूंगा वहासे आप उसे डाउनलोड कर सकते हो तो वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक करना शेर करना चानल को सब्सक्राइब जरूर कर देना तो इसी मजदार वेडियो के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में टिल देन गुड़ बाई